हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 13C phone में आप लोग wifi को कनेक्ट कैसे कनेक्ट कर सकते हो इस Qr code के ज़रिए। अगर आपके पास एक Redmi 13C phone है और इस फ़ोन में आप लोगों को wifi को कनेक्ट करना है, लेकिन यहाँ पर Qr code के ज़रिए कनेक्ट करना है, आपको बार बार wifi में पासवर्ड नहीं डालना है या बार बार यहाँ पर से स्कैन करके नहीं कनेक्ट करना है गाइस, आपको Qr code scan करके कनेक्ट करना है। तो कैसे आप लोग कनेक्ट करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो है हमें अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर जो wifi का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके हमें wifi को पहले ऑन कर लेना है। wifi ऑन करने के बाद यहाँ पर हमारा जो दूसरा फ़ोन है जिससे आप लोग हॉटस्पॉट को दोगे, तो इस फ़ोन में आप लोगों को हॉटस्पॉट सेटिंग्स में जाना है। उसके लिए सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पर हॉटस्पॉट का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करेंगे और हॉटस्पॉट को ऑन कर देंगे। ऑन करते ही यहाँ पर आप लोग देख पाओगे इसका जो नाम है इन्फिनिक्स हॉट 30 है, यहाँ पर आ जाएगा। देख सकते हैं आ गया है, यहाँ पर पासवर्ड वगैरह आ गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पहले कनेक्ट करके रखा था तो इसलिए ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया, तो इसको मैं फॉरगेट कर देता हूँ। तो एक बार फॉरगेट कर दिया मैंने, देख सकते हैं। तो अभी अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो पासवर्ड वगैरह आएगा, लेकिन यहाँ पर Qr code से कैसे कनेक्ट करते गए उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर हॉटस्पॉट में यहाँ पर शेयर हॉटस्पॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पर एक, अ, Qr code आ जाएगा, इसको स्कैन करना है। स्कैन करने के लिए wifi में देख सकते हैं यहाँ पर एक स्कैनर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और कैमरा ओपन हो जाएगा और इसी कैमरे से आपको इसको स्कैन करना है। स्कैन करते ही यहाँ पर ऑटोमेटिकली पासवर्ड डालने की भी ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Redmi 13C phone में wifi को कनेक्ट कर सकते हो Qr code के ज़रिए। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।